हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग बात करते हैं एक और बहुत इम्पोर्टेंट स्टेटमेंट की जो looping में ही यूज़ होता है, लेकिन उसका काम loop चलाने का नहीं होता है, उसका काम इंटायरली डिफरेंट होता है। Today we will discuss about break statement. देखिए Break Statement का यूज़ क्या होता है पहले आप ये समझ लीजिए कि जैसे मान लीजिए हम कोई भी loop Statement रन करा रहे हैं, सपोज कीजिए हमने for loop दिया, for I equal to one से लेकर और i less than equal to ten तक और आई प्लस प्लस ये हमने दिया, और इसके अंदर हम कोई भी प्रोसेसिंग कर रहे हैं। मान लीजिए हमने कहा दो नंबरों का हम एडिशन कर रहे हैं, से z equal to x plus y, ठीक है। तो अब क्या हो, और हमने यहाँ पे इसको क्लोज कर दिया। तो अब क्या होगा कि ये, ये loop दस बार चलेगा, ये टेन टाइम्स चलेगा ये loop. लेकिन हमें ये करना है कि अगर हम ये चाहते हैं कि भाई z की वैल्यू अगर हंड्रेड से ज़्यादा आ जाए, अगर z की वैल्यू हंड्रेड से ज़्यादा आ जाए तो ये loop रुक जाए। अब चाहे वो पहली बार में ज़्यादा आए, चाहे दूसरी बार में, चाहे चौथी बार में, जब भी। तो यानी कि जब आपको एक तरह से ये हो गया कि जब आपको loop को कहीं बीच में स्टॉप करना हो without going to the conditional condition, testing condition में जाने के पहले ही अगर आपको loop को रोकना है तो उसके लिए Break Statement का यूज किया जाता है। ठीक है, ये तो हो गया इसका बेसिक कि in some situation where we want to jump out of a loop instantly without waiting to get back to the conditional test, then the keyword break allows us to do this. तो ये जो break कीवर्ड है ये हमको अलाउ करता है ये काम करने के लिए। ठीक है, when the keyword break is encountered inside any C loop, control automatically passes to the first statement after the loop. A break is usually associated with an if. तो जब Break Statement एनकाउंटर होगा या एग्जीक्यूट होगा, ठीक है, तो क्या होगा कि loop का कंट्रोल loop रोक के जो उसका नेक्स्ट स्टेटमेंट होगा यहाँ पे आ जाएगा। ठीक, ये तो हो गया इसका बेसिक Break Statement का। अब इसको हम एक एग्जाम्पल लेके आपको समझाते हैं तो आपको क्लियर हो जाएगा कि Break Statement कैसे यूज किया जाता है। तो मान लीजिए हमने एक, कोई एग्जाम्पल लिया, इसमें क्या है कि write a program to determine whether a number is prime और नॉट। ठीक है, हमें ये फाइंड आउट करना है कि से write a program to determine Whether a number is prime or not, whether a number is prime or not, ठीक, ये फाइंड आउट करना है। अब प्राइम नंबर क्या होता है ये तो आपको पता भी होगा, अगर नहीं भी पता है तो आप जान लीजिए कि prime number is one which is divisible by only by one और इटसेल्फ। यानी प्राइम नंबर जो होते हैं, प्राइम नंबर वो या तो वन से डिवाइड होते हैं या अपने आप से डिवाइड होते हैं। जैसे थर्टीन है, सेवनटीन है, ठीक है, इस तरह के जो नंबर हैं ये आपके प्राइम नंबर हो गए। सेवन है, ठीक है, और आपका आप कहेंगे नाइन, तो नाइन नहीं है क्योंकि नाइन तो थ्री से भी डिवाइड हो जाएगा, ठीक है। फिफ्टीन आपने कहा तो फिफ्टीन भी नहीं है क्योंकि फिफ्टीन तो थ्री से भी डिवाइड होगा, फाइव से भी होगा। तो वो नंबर जो या तो केवल अपने से डिवाइड होते हैं और या वन से डिवाइड होते हैं, ऐसे नंबर प्राइम नंबर कहलाते हैं। ये हमें प्रोग्राम बनाना है। तो अब इसमें हम क्या करेंगे, मान लीजिए हम प्रोग्राम बनाना शुरू करें तो हमने कहा कि इसे हमने मेन लिया, ये मेन फंक्शन की बॉडी स्टार्ट हो गई। अब यहाँ पे हमने दो नंबर लिया, इंटीजर नम एक वेरिएबल लिया और आई, ये हमने यहाँ पे डिक्लेयर कर दिया इंटीजर टाइप वेरिएबल। अब हमने कहा नंबर एंटर कीजिए, तो हमने लिखा print F enter a number, हमने लिख दिया एंटर ए नंबर, ये नंबर प्रिंट हो गया, कर दिया हमने। अब स्कैन एफ मतलब इसकी वैल्यू हम इनपुट कराएंगे, तो हमने दिया परसेंटेज डी कोट्स क्लोज, यहाँ लिख देंगे एम परसेंट नम, ठीक। अब हमें क्या करना है, अब इसको हमें चेक करना है कि ये नंबर अपने से और एक से, तो अब इसको हम कैसे चेक करेंगे, तो इस नंबर को हम दो से लेकर और नंबर के एक पहले तक, सब ऐसे समझिए आप, जैसे मान लीजिए सेवनटीन को हमें चेक करना है प्राइम है कि नहीं, तो एक और सत्रह ये दोनों छोड़ दीजिए, मतलब दो से लेकर और सोलह तक हम इसको डिवाइड करते जाएंगे, और अगर ये डिवाइड हो गया तो प्राइम नंबर नहीं है, और अगर डिवाइड नहीं हुआ तो प्राइम नंबर है। तो इस चीज़ को हम ऐसे करेंगे, हम यहाँ पे मान लीजिए हमने आई को इनिशियलाइज किया टू, और हमने यहाँ पे दिया while loop, while जब तक कि i less than equal to कितना है नम माइनस वन, मतलब सोलह तक, तब तक आप क्या कीजिए, हम चेक करेंगे इफ नंबर को मॉडुलस ऑपरेटर यूज कर रहे हैं, रिमाइंडर ऑपरेटर, आई से डिवाइड करेंगे, और अगर ये जीरो है, if this is equal to zero, तो क्या होगा कि प्राइम नंबर नहीं होगा, तो हम यहाँ लिख देंगे print f not a prime number. यहाँ हमने लिख दिया print f.
not a prime number, और break करके हम loop से बाहर आ जाएंगे। ये हमने इफ Statement में दे दिया। और loop से बाहर आने के बाद क्या होगा, फिर आई से हम, फिर हम आई को बढ़ा देंगे, आई प्लस प्लस, यानी पहले दो से डिवाइड करेंगे, अगर कट गया तो नॉट ए प्राइम करके बाहर आएगा, फिर तीन से, फिर चार से, ऐसे सोलह तक। और पूरा हम बाहर आ गए यहाँ पे, मतलब while loop से, देखिए while का loop यहाँ पे क्या है, ये हुआ, ये तो इफ का Statement बंद हो गया, ये while का बंद हो गया। while के बाद हमने आई प्लस प्लस दे दिया। अब इसके बाद क्या होगा, अगर हमने कहा इसकी जरूरत नहीं है यहाँ पे, अब हम क्या करेंगे कि अब हम कंडीशन ये देंगे if I equal to num, मान लीजिए आई आपका क्या हो गया, आई आपका नम के बराबर पहुंच गया, आई को हम जब बढ़ाते जा रहे हैं तो if I equal to num और loop break नहीं हुआ तो क्या होगा, हम प्रिंट एफ कर देंगे, print f the entered number is prime, the entered number is a prime number. ठीक है, ये हम प्रिंट करके और तब प्रोग्राम एंड करेंगे यहाँ पे, ये मेन की बॉडी यहाँ बंद होगी। तो ये यूज होता है बेसिकली Break Statement का, कि जब loop के अंदर कुछ ही Statement को हम एग्जीक्यूट कर रहे हैं और जो कोई अगर मैं वहाँ पे कंडीशन ऐसी आती है कि हमें loop से बाहर आना है without going to the testing condition, तो ऐसे सिचुएशन में हम Break Statement का यूज कर सकते हैं। ठीक है, अब इसमें हमने ये जो ऑपरेटर यूज किया था वो आप देख लीजिए, हमने लिखा था नम मॉडुलस ऑपरेटर आई, ये क्या देगा, ये देगा नम को डिवाइड करेगा आई से और जो रिमाइंडर है वो देगा। जैसे फॉर एग्जांपल हमने कहा कि नम हमने एंटर किया, सपोज कीजिए, मान लीजिए कोई भी वैल्यू ले लीजिए, से नम हमने एंटर किया सेवन और आई पहले उसमें कितना है टू, तो नम मॉडुलस ऑपरेटर आई ये क्या वैल्यू देगा, ये देगा सात को आप दो से डिवाइड कीजिए, दो तिया छः, रिमाइंडर कितना बचा वन आ रहा है, तो ये हमें वन देगा। ठीक है, तो इस तरह से आप इस प्रोग्राम को बना सकते हैं। अब चाहे आप ये while loop में यूज कीजिए Break Statement, चाहे आप for loop में यूज कीजिए, ठीक है, आपको जब भी ऐसी सिचुएशन हो कि आपको loop रोक के बाहर आना हो तो आप इस तरह के सिचुएशन में Break Statement का इस्तेमाल आराम से कर सकते हैं। Break Statement जब भी एग्जीक्यूट होगा या जब भी एनकाउंटर होगा तो प्रोग्राम का कंट्रोल for loop के बाहर जो भी नेक्स्ट Statement होगा उस पर तुरंत आ जाएगा। तो आई होप आपको ये क्लियर हो गया होगा। अगर कोई डाउट्स या कंफ्यूजन है तो कमेंट लाइन में कमेंट करके पूछिए, और अगर वीडियो कंटेंट पसंद आ रहा है तो प्लीज़ वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर ऑन कर दीजिए। Thank you.